दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel only motors EMI की एक और न्यू वीडियो में। आज की इस वीडियो में लोग बात कर रहे होंगे post office की PPF स्कीम के बारे में। Post office की ये जो PPF स्कीम है, ये 2024 में जो इंटरेस्ट रेट आपको प्रोवाइड कर रही है, तो इसमें अगर आप लोग साठ हज़ार रुपये जमा करते हैं तो ये आप लोगों को कुछ ईयर्स के बाद, कुछ सालों के बाद ये आप लोगों को सोलह लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ चौरासी रुपये, जी हाँ सोलह लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ चौरासी रुपये आप लोगों को रिटर्न करती मैच्योरिटी अमाउंट के साथ, और ये टैक्स फ्री है, इसमें आप लोगों को कोई भी टैक्स नहीं पड़ने वाला। तो जानेंगे सारी डिटेल्स के साथ कि कैसे PPF स्कीम में कौन से लोग इसे ओपन करा सकते हैं, क्या क्राइटेरिया होने वाला है, कितने सालों के लिए, कितने सालों के बाद आप लोगों को ये अमाउंट मिलेगा, क्या इंटरेस्ट रेट चला, तो सारी डिटेल्स जानेंगे। उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बढ़ते हैं अपने post office की साइट की तरफ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हम आ चुके हैं Public Provident Account, जो कि PPF बोला जाता है। ये post office की एक न्यू स्कीम है जो कि 2024 में अपने कस्टमर्स को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स प्रोवाइड करा रही है। अब यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं इसका जो नया इंटरेस्ट रेट है ये करंटली इस साल के जनवरी मंथ में चेंज हुआ था, जो कि हमें 7.1% का per annum compounded yearly interest rate provide कराता है। अब अगर बात करें कि हमें इस अकाउंट को कितने रुपए से मिनिमम ओपन करा सकते हैं, तो हम लोग मंथली पाँच सौ रुपये देकर इस अकाउंट को ओपन करा सकते हैं। एक बार अगर हमने पाँच सौ रुपये दे दिए तो post office का PPF account हमारे लिए खुल जाएगा। और इसमें जो हम लोग मैक्सिमम पैसे कितने जमा कर सकते हैं वो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैक्सिमम जो हम लोग इसमें इंडियन रुपीस जमा कर सकते हैं वो डेढ़ लाख रुपए एक साल में, एक फाइनेंशियल ईयर में PPF इस अकाउंट के अंदर हम लोग डेढ़ लाख रुपए जमा कर सकते हैं। है कि इसका जो तो दोस्तों ये तो हो गई एक ऊपरी डिटेल कि किस तरह से हम लोगों को कितना इंटरेस्ट रेट PPF account में post office प्रोवाइड करा रहा है। अब यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि post office ये जो हम लोगों का इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करा रहा है, तो अगर ये हम लोग एक साल में कितना रुपए जमा करें कि उसके बाद हम लोगों को पंद्रह साल में, देखिए ये जो post office की PPF स्कीम है ये वैसे तो पंद्रह सालों की स्कीम होती है, इसमें हर हर साल आप लोगों को कुछ फिक्स्ड अमाउंट जमा करना होता है आने, आगे आने वाले पंद्रह सालों तक। मतलब एक साल में जैसे कि आप लोग दस हजार रुपये जमा करते हैं तो ऐसे ही बचे हुए चौदह साल तक आप लोगों को दस हजार, टोटल पंद्रह साल तक आप लोगों को दस हजार रुपये जमा करना, मतलब हर साल दस हजार रुपये जमा करेंगे तो उसके बाद आप लोगों को पंद्रह साल के बाद विदाउट टैक्स आप लोगों को कितना मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा, 7.1% के इंटरेस्ट रेट जो कि PPF स्कीम पर प्रोवाइड होता है। तो उसके बाद आप लोगों को क्या इंटरेस्ट रेट से मतलब कितना मैच्योरिटी अमाउंट बनेगा, तो ये कैलकुलेट करने के लिए चलते हैं अपने PPF calculator पर।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपने PPF calculator पर। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, अगर आप लोग इसमें देख सकते हैं ईयरली इन्वेस्टमेंट अगर आप लोग पाँच सौ रुपए की करते हैं, मतलब पंद्रह साल जो post office की PPF स्कीम है ये पंद्रह सालों की स्कीम है, तो इसमें अगर हर साल आप लोग पाँच सौ रुपये जमा करते हैं सेवन पॉइंट वन परसेंट के इंटरेस्ट के साथ, तो इसके बाद आप लोगों को जो पंद्रह साल के बाद अमाउंट मिलेगा मैच्योरिटी अमाउंट, वो तेरह हजार पाँच सौ इकसठ रुपये होगा। जो आपका इन्वेस्टेड अमाउंट होगा पाँच सौ रुपये के हिसाब के साथ वो सात हजार पाँच सौ होगा, जिसपे आप लोगों को इंटरेस्ट मिलेगा छः हजार इकसठ रुपये। तो आइए जानते हैं, अगर आप लोग इसमें लगभग दस हजार रुपये जमा करते हैं हर साल, दस हजार रुपये जमा करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दस हजार अमाउंट को हम सेलेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर दस हजार अगर आप लोग हर साल दस हजार जमा करते हैं पंद्रह सालों तक, तो इसके बाद जो आप लोगों को इन्वेस्टेड अकाउंट अमाउंट हो गया वो डेढ़ लाख रुपए हो गया, और जो हम लोग का टोटल इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगा वो एक लाख इक्कीस हजार दो सौ चौदह रुपये का मिलेगा, और जो मैच्योरिटी वैल्यू होगी वो दो लाख इकहत्तर हजार दो सौ चौदह की होगी, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसी तरह से अगर हम लोग इसको ईयरली इन्वेस्टमेंट को अगर बीस हजार पे सेट करते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बीस हजार पे सेट करने के बाद जो सेवन पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट रेट है, उसके साथ जब हम लोग जो हमारा इन्वेस्टेड अमाउंट है वो तीन लाख तीन लाख रुपए का हो गया, और जो हम लोगों का टोटल इंटरेस्ट है वो हम लोगों का दो लाख बयालीस हजार चार सौ अट्ठाईस रुपए का मिलेगा। जिसके बाद हम लोग को मैच्योरिटी अमाउंट post office की ये स्कीम पाँच लाख बयालीस हजार चार सौ अट्ठाईस रुपए पे करेगी आगे पंद्रह सालों के बाद, वो भी विदाउट टैक्स टैक्स के साथ। अगर इसी तरह से आप लोग एक साल में लगभग पचास हजार रुपये जमा करते हैं या चालीस हजार मान लेते हैं, पैंतालीस हजार, तो उसके साथ अगर आप लोग देख सकते हैं पैंतालीस हजार पाँच सौ रुपये अगर हम लोग पंद्रह सालों तक जमा करते हैं, हर साल पैंतालीस हजार पाँच सौ, तो ये ये स्कीम जो PPF स्कीम है इसमें जो हमारा इन्वेस्टेड अमाउंट होगा वो छः लाख बयासी हजार पाँच सौ होगा, और जो हमें एक्स्ट्रा अमाउंट टोटल इंटरेस्ट के साथ प्रोवाइड होगा वो पाँच लाख इक्यावन हजार पाँच सौ तेईस रुपये होगा, और जो हम लोगों को मैच्योरिटी वैल्यू मिलेगी वो बारह लाख चौंतीस हजार तेईस रुपये की होगी। इसी तरह से अगर हम लोग साठ हजार रुपये, जैसा कि मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग बताया कि अगर आप लोग PPF स्कीम में साठ हजार रुपये जमा करते हैं पंद्रह सालों के लिए, तो ये स्कीम आप लोगों को आगे पंद्रह सालों के बाद, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जब साठ हजार रुपये हम लोग सेलेक्ट करते हैं पंद्रह सालों तक लिए, तो जो सेवन पॉइंट वन परसेंट के इंटरेस्ट के साथ है तो आपका जो इन्वेस्टेड अमाउंट हो जाएगा नौ लाख रुपए। टोटल इंटरेस्ट जो आप लोगों को मिलेगा वो सात लाख सत्ताईस हजार दो सौ चौरासी का मिलेगा। इसके बाद जो हमारी मैच्योरिटी वैल्यू बनेगी वो सोलह लाख सत्ताईस हजार दो सौ चौरासी की होगी। तो आई होप आप लोगों को समझ में आएगा कि अगर आप लोग PPF स्कीम में साठ हजार रुपए एक साल में इन्वेस्ट करते हैं ऐसे ही पंद्रह सालों तक, तो आप लोगों को PPF स्कीम post office की 7.1 परसेंट के इंटरेस्ट रेट के साथ आगे आने वाले पंद्रह सालों के बाद सोलह लाख सत्ताईस हजार दो सौ चौरासी रुपए प्रोवाइड कराएगी, वो भी विदाउट टैक्स। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर और फेमस स्कीम है post office की। तो ऐसी ही और वीडियो के लिए आप हमारे चैनल ओनली मोटर्स EMI को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।